हाय बच्चों, कैसे हैं आप लोग? Welcome to paper hacker YouTube channel. आज हम लोग पढ़ेंगे BA part one semester second का Education शिक्षा। ठीक है, BA part one semester second का Education शिक्षा, fourth number question. BA part one second semester का, BA part one semester second का शिक्षा, शिक्षा पढ़ेंगे बच्चों हम लोग। क्या कह रहा है प्रश्न नंबर फोर देखिए यहाँ बच्चों, क्या कह रहा है। वैदिक कालीन, वैदिक कालीन शिक्षा और गुरुकुल के बारे में हमने आप लोगों को पढ़ाया था पिछले वीडियो में, पिछले क्वेश्चन में। आज हम लोग देखेंगे कि वैदिक कालीन शिक्षा अनेक बातों में बौद्धकालीन शिक्षा से भिन्न है, इस कथन को स्पष्ट कीजिए। क्या कह रहा है प्रश्न बच्चों, वैदिक कालीन शिक्षा जो है अनेक प्रकार से, वैदिक कालीन शिक्षा जो है अनेक प्रकार से बौद्धकालीन शिक्षा से भिन्न है, इसका स्पष्ट वर्णन करना हम लोग। ठीक है, अथवा, अथवा वैदिक कालीन व बौद्धकालीन शिक्षा प्रणाली की तुलना कीजिए। वैदिक कालीन व शिक्षा प्रणाली व बौद्धकालीन शिक्षा प्रणाली की तुलना करना है। ठीक है, उत्तर, उत्तर देखिए यहाँ क्या कह रहा है। बौद्ध धर्म का उदय वैदिक धर्म के विरुद्ध प्रतिक्रिया स्वरूप हुआ था। बौद्ध धर्म का उदय जो हुआ था, वैदिक <coughs> बौद्ध धर्म का उदय वैदिक धर्म के विरुद्ध प्रतिक्रिया स्वरूप हुआ था। बौद्ध धर्म का उदय जो हुआ था वो वैदिक धर्म के विरुद्ध प्रतिक्रिया स्वरूप हुआ था। ठीक है, अतः इन दोनों प्रणालियों में असमानता होना स्वाभाविक है। इन दोनों प्रणालियों में असमानता होना क्या है, स्वाभाविक है। जो निम्न है, क्या क्रम संख्या से ये है, क्रम संख्या के हिसाब से पढ़ेंगे। यहाँ बौद्ध शिक्षा और यहाँ वैदिक शिक्षा। क्या कह रहा है देखिए, यहाँ बौद्ध शिक्षा, बौद्ध शिक्षा प्रणाली बौद्ध संघ की प्रणाली थी, क्योंकि इनमें परिवार का स्थान संघ या बिहार ने ले लिया था और गुरु एवं शिष्य के पारिवारिक बंधनों को समाप्त कर दिया गया था। ठीक है, बौद्ध शिक्षा प्रणाली जो है बौद्ध संघ की, बौद्ध भिक्षु हो हुआ करते थे। ठीक है, बौद्ध भिक्षु होकर उस जैसे सन्यासी जीवन जिया करते उसी तरह बौद्ध भिक्षु भी जीवन जीवा करते थे और उनमें गुरु होते थे, वो बौद्ध भिक्षु से <coughs> का पाठ पढ़ाते थे और भिक्षु बनाते थे। जैसे साधु संत होते हैं, सन्यासियों का जीवन व्यतीत होता है, उस तरह बौद्ध भिक्षु हुआ करते थे और वो बौद्ध भिक्षुओं का जीवन व्यतीत करते थे। बौद्ध शिक्षा प्रणाली बौद्ध संघ की प्रणाली थी, क्योंकि इनमें परिवार का स्थान संघ या बिहार ने ले लिया था। परिवार का स्थान कौन ले लिया था? संघ और बिहार ने ले लिया था। और गुरु एवं शिष्य के पारिवारिक बंधनों को समाप्त कर दिया गया था। गुरु और परिवार के शिष्य बंधन जो होते थे उनको समाप्त कर दिया गया था। वैदिक शिक्षा में क्या थी? वैदिक शिक्षा प्रणाली एक पारिवारिक प्रणाली थी, क्योंकि इस प्रणाली में गुरु का गृह या परिवार छात्र विद्यालय था। गुरु का क्या था? गृह या परिवार छात्र विद्यालय था या परिवार छात्र विद्यालय था। ठीक है, सेकंड नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है बच्चों, देखिए यहाँ सेकंड नंबर पॉइंट में, सेकंड नंबर पॉइंट पढ़ते हैं हम लोग, क्या कह रहा है सेकंड नंबर पॉइंट। ठीक है, सेकंड नंबर पॉइंट देख सकते हैं आप लोग। सेकंड नंबर पॉइंट, अंतर। बौद्ध शिक्षा प्रणाली का विकास अनेक शिक्षा वाली संस्था से हुआ था। बौद्ध शिक्षा प्रणाली का जो विकास हुआ था अनेक शिक्षा वाली संस्था से हुआ था, क्योंकि प्रारंभ से ही बौद्ध विहारों में अनेक शिक्षक अध्यापन कार्य करते थे। क्योंकि प्रारंभ से ही जो बौद्ध सॉरी प्रारंभ से ही अनेक बौद्ध विहारों में अनेक शिक्षक अध्यापन करते थे। स्टार्टिंग से ही बौद्ध विहारों में बहुत सारे शिक्षक अध्यापन और पठन पाठन का कार्य उसमें करते थे। वैदिक शिक्षा प्रणाली में शिक्षण का केंद्र गुरुगृह था। गुरु का गृह मतलब कि जहाँ पे गुरु रहा करते थे, गुरु का घर जो था वो था उनका शिक्षण का केंद्र, जहाँ पर केवल एक शिक्षक या गुरु अध्ययन कार्य कराता था। एक शिक्षक या गुरु था वो अध्ययन कार्य कराता था। और इसमें क्या था, बौद्ध विहारों में अनेक शिक्षक अध्यापन कराते थे। दोनों में डिफरेंस है, ठीक है, समझ में आ रहा होगा बच्चों आप लोग को। थर्ड नंबर पॉइंट, बौद्ध शिक्षा प्रणाली में गुरु के छात्रों के ऊपर अधिकार हो गया। बौद्ध शिक्षा प्रणाली में जो है गुरु के छात्रों के ऊपर क्या हो गया, अधिकार हो गया था। ठीक है, गुरु के छात्रों के ऊपर अधिकार हो गया था। ठीक है, तो हम लोग बताते हैं आगे, देखिए क्या कर रहा है। इस प्रकार यह प्रजातंत्र के सिद्धांत पर आधारित था। इस प्रकार यह जो था वो प्रजातंत्र के सिद्धांत पर क्या था, आधारित था। ठीक है, वैदिक शिक्षा प्रणाली में गुरु एवं शिष्य का संबंध पिता एवं पुत्र के समान था। वैदिक शिक्षा प्रणाली में गुरु और शिष्य का संबंध जो था वो पिता और पुत्र के समान था और इस प्रकार वह एक स्वामित्व सिद्धांत पर आधारित था। वह एक स्वामित्व के सिद्धांत पर क्या था, आधारित था। ठीक है, फोर्थ नंबर पॉइंट क्या करा बच्चों, बौद्ध शिक्षा प्रणाली में उपसंपदा संस्कार के उपरांत शिशु को सांसारिक बंधनों के तोड़कर आजीवन ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करना पड़ता था। ठीक है, उपसंपदा संस्कार हमने पिछले वीडियो में बहुत सारे क्वेश्चन जो बताए हैं उसमें संपदा, उपसंपदा संस्कार और गुरु के पास से ले जाने के लिए जो है विद्यार्थी को ले जाया जाता था तो उसमें भी उम्र का उल्लेखन किया जाता था कि इतने उम्र के बच्चों को ले जाया जाएगा। तो उसमें उपसंपदा संस्कार और बंधन को तोड़कर आजीवन ब्रह्मचर्य व्रत का जो है पालन करना पड़ता था। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं यहाँ, वैदिक शिक्षा प्रणाली में उपसंपदा संस्कार के साथ साथ ब्रह्मचारी अपने शिक्षा समाप्त करके गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करता था। इसमें आजीवन ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करना पड़ता था। किसमें? बौद्ध धर्म में। और इसमें शिक्षा समाप्त करके और फिर घर जाके गृहस्थ जीवन आश्रम में प्रवेश कर लेना था। गृहस्थ जीवन में जो है जीना जीते थे हम लोग। इसमें जो है आजीवन जो है उसमें बौद्ध शिक्षा प्रणाली में ब्रह्मचर्य जीवन जीना पड़ता था। ठीक है, फाइव नंबर पॉइंट देखिए क्या कह रहा है। बौद्ध शिक्षा प्रणाली के अंतर्गत जीवन उनके संघों या विहारों में विद्यार्थियों का बाहर के जीवन से अधिक सुखी एवं सुविधापूर्ण था। बौद्ध शिक्षा प्रणाली में जो है के अंतर्गत जीवन उनके संघों या विहारों में विद्यार्थियों का बाहर के जीवन से अधिक सुखी एवं सुविधापूर्ण था। बाहर के जीवन से क्या था? अधिक सुखी एवं सुविधापूर्ण था। वैदिक शिक्षा प्रणाली के अंतर्गत विद्यार्थियों को समस्त सुखों को त्याग कर कठोर एवं तपोमय जीवन व्यतीत करना पड़ता था। वैदिक शिक्षा प्रणाली में जो है विद्यार्थी जो है समस्त सुखों का त्याग कर देते थे और कठोर और तपस्या वाला जीवन जो है जीकर जीवन व्यतीत करते थे। सुख को त्याग कर कठोर एवं तपमय जीवन व्यतीत करते थे। ठीक है, इसमें उनके संघों विद्यार्थियों को बाहर के जीवन से अधिक सुखी एवं सुविधापूर्ण था। बाहर का जीवन था जो उससे अधिक सुखी पूर्ण था। दोनों में डिफरेंस है। इसमें सब सुखी नहीं था, इसमें त्याग करना पड़ता था, कठोर और तप करना जीवन व्यतीत करना पड़ता था। ठीक है बच्चों, समझ में आ रहा होगा आप लोग को। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आगे देखते हैं क्या कह रहा है पॉइंट बच्चों। देखिए यहाँ पॉइंट नंबर सिक्स क्या कह रहा है, देखिए यहाँ सिक्स। बौद्ध शिक्षा प्रणाली में प्रत्येक विद्यालय जो थे का संबंध संघ से होता था। प्रत्येक विद्यालय का संबंध किससे होता था? संघ से होता था। वैदिक शिक्षा प्रणाली में प्रत्येक विद्यालय या गुरु गृह का स्वतंत्र अस्तित्व था। वैदिक प्रणाली में जो है प्रत्येक विद्यालय या गुरु गृह का स्वतंत्र अस्तित्व होता था। सेवन नंबर पॉइंट क्या कर रहा है? बौद्ध शिक्षा प्रणाली के अंदर भिक्षुओं को मौन रूप से ही भिक्षा मांगनी पड़ती थी। बौद्ध शिक्षा प्रणाली में मौन रूप से भिक्षा मांगनी पड़ती थी। इसमें कैसे मांगनी पड़ती थी? बौद्ध शिक्षा प्रणाली में ब्रह्मचर्य बोल कर भिक्षा मांग सकते थे। इसमें बोल कर, जो इसमें बोल रहा है सीधे उसका उल्टा है, तो डिफरेंस तो हो ही गया। तो इसलिए बौद्ध शिक्षा प्रणाली में बोलकर और इसमें जो है मौन रहकर भिक्षा मांगना पड़ता है। एट नंबर पॉइंट देखिए, बौद्ध शिक्षा प्रणाली में वेदों पर आधारित नहीं थी और केवल वे ही ब्राह्मण अध्यापन कार्य कर सकते थे जिन्होंने बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया था। वे ही ब्राह्मण अध्यापन कर सकते थे जिन्होंने बौद्ध धर्म अपना लिया था, वही ब्राह्मण जो है बौद्ध शिक्षा का।
ग्रहण कर सकते थे, ठीक है। और इसमें वैदिक शिक्षा प्रणाली में वेदों पर आधारित थी, इसमें बौद्ध प्रणाली पर आधारित थी, इसमें वेदों पर आधारित थी और ब्राह्मण अध्यापन का कार्य कराते, ब्राह्मण जो है इसमें अध्यापन का कार्य कराते थे। नाइन नंबर पॉइंट देखिए क्या कह रहा है, बौद्ध शिक्षा प्रणाली के पूर्ण रूप सामूहिक शिक्षण पर आधारित थे, सामूहिक शिक्षण पर आधारित थे। वैदिक शिक्षा प्रणाली में व्यक्तिगत शिक्षण पर विशेष बल दिया जाता था। वैदिक शिक्षा प्रणाली में क्या किया गया था, वैदिक व्यक्तिगत शिक्षा पर विशेष बल दिया गया। टेन नंबर पॉइंट देखिए, बौद्ध शिक्षा प्रणाली के अंतर्गत व्यावसायिक शिक्षा पर अपेक्षाकृत कम जो है, व्यावसायिक शिक्षा पर कम जो है बल दिया जाता था, ठीक है। देखिए यहाँ क्या कह रहा है, बौद्धिक शिक्षा प्रणाली में अंतर्गत व्यावसायिक शिक्षा पर अपेक्षाकृत कम बल दिया जाता था। व्यावसायिक शिक्षा पर क्या किया जाता था, कम बल दिया जाता था। और वैदिक शिक्षा प्रणाली में व्यक्तिगत शिक्षण पर विशेष बल दिया जाता था, ठीक है। वैदिक शिक्षा प्रणाली में व्यक्तिगत पर, और वैदिक शिक्षा प्रणाली के अंतर्गत व्यावसायिक शिक्षा पर पर्याप्त बल दिया जाता था। इसमें व्यावसायिक शिक्षा पर कम बल दिया जाता था, इसमें व्यावसायिक शिक्षा पर ज़्यादा बल दिया जाता था। इलेवन नंबर पॉइंट देखिए, बौद्ध शिक्षा प्रणाली में पाली और देसी भाषाओं को शिक्षा के माध्यम के रूप में प्रयोग किया जाता था। बौद्ध धर्म में जो है कौन सी भाषा का प्रयोग किया जाता था, आपको मालूम ही होगा, पाली भाषा, पाली भाषा का प्रयोग किया जाता था। बौद्ध धर्म में पाली भाषा का प्रयोग किया जाता था। तो भाषाओं को शिक्षा के माध्यम के रूप में प्रयोग किया जाता था, ठीक है। अब यहाँ जो है वैदिक शिक्षा प्रणाली में शिक्षा का माध्यम संस्कृत भाषा थी। विद्वान पंडित प्रकांड जो थे वो संस्कृत का ही करते थे, तो इसमें संस्कृत जो है महत्वपूर्ण थी, संस्कृत लैंग्वेज जो है बोला जाता था, ठीक है बच्चों। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में अगला क्वेश्चन बताएंगे आप लोग को हम। Thanks for watching, thanks Bareilly.